Hi friends, welcome to our channel. Thumbnail देख के आप सब जान गए हैं कि meesho Banarasi silk saree haul होने वाला है। आपके बहुत दिन से कमेंट आ रहे थे कि मैं आप सबके साथ meesho Banarasi silk saree haul share करूं, तो डेफिनेटली वीडियो आपके लिए ही होने वाला है। और ये जो ब्यूटीफुल सी साड़ी मैंने वियर कर रखी है, ये मैंने कहाँ से परचेज़ करी है, किस प्राइस रेंज में परचेज़ करी है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और हम स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। Now let's get started. तो मैं आपको बता दूं कि meesho पे चल रही है meesho मेगा ब्लॉकबस्टर सेल और उसमें आपको सारे ही आइटम्स बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल अमाउंट में मिलने वाले हैं। Up to eighty percent off आपको आपके प्रोडक्ट्स पे मिल सकता है। तो जल्दी से शॉपिंग कर लीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपने कौन सी साड़ी ऑर्डर करी है इस karwachauth के लिए, क्योंकि सारी ही साड़ियाँ जो हैं वो बिल्कुल फेस्टिवल रेडी होने वाली हैं। तो सबसे पहले मैं आपको स्क्रीन पे इमेज दिखा रही हूँ जिसको देख के मैंने ब्यूटीफुल सी साड़ी ऑर्डर करी थी। तो आपके बहुत दिन से कमेंट आ रहे थे कि मैं आप सबके साथ रेड और येलो ही शेयर कर रही हूँ साड़ियों के कलर। तो भाई वो रिक्वेस्टेड वीडियो होता है, जैसा आप मुझे बोलते हैं मैं वैसा कलेक्शन आप सबके साथ शेयर करने की कोशिश करती हूँ। लेकिन आज के वीडियो में आपको शायद ही रेड और एक आधी, हाँ एक आधी रेड और येलो कलर की साड़ी होगी, बाकी मैंने सारे ही डिफरेंट कलर्स रखे हैं ताकि आपकी शिकायत भी मैं दूर कर सकूं। और मैं आपको दिखा दूं कि जो साड़ी है ना वो आपको बहुत ही सुंदर से मरून और ऑरेंज कलर में मिल जाती है। ये सारा ही ना जरी का काम आपको मिल जाता है, बहुत ही प्यारा जरी का काम आपको मिलता है। दोनों बॉर्डर मिल जाते हैं आपको, ऊपर और नीचे दोनों आपको सेम लेंथ के बॉर्डर मिलते हैं। काम की फिनिशिंग आपको क्लियर हो रही होगी, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। फैब्रिक की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, दिन भर वियर कर सकते हैं ऐसा फैब्रिक आपको मिल जाता है। काफ़ी ज़्यादा लंबी चौड़ी सी साड़ी है, तो साड़ी आपको बिल्कुल भी छोटी पड़ने वाली नहीं है। कलर कॉम्बिनेशन काम वगैरह आपको बहुत सुंदर मिलता है। आगे साड़ी पर आपको इतना सुंदर सा काम मिलता है, तो एक बार काम मैं आपको पीछे से दिखा दूं तो पीछे से भी कुछ भी आपको निकलने वाला काम नहीं मिलता है। तो साड़ी आपको आगे और पीछे दोनों तरफ से अच्छे काम के साथ मिल जाती है। लेंथ बहुत अच्छी है साड़ी की, लंबाई चौड़ाई में कोई भी कमी मुझे तो नहीं लगी है। हाइट अगर आपकी फाइव सिक्स है ना तब भी साड़ी आपको बिल्कुल भी छोटी पड़ने वाली नहीं है। तो मैं आपको उसका ब्लाउज पीस दिखा देती हूँ। तो ब्लाउज पीस आपको बहुत सुंदर सा ज़ीरो पॉइंट एट मीटर का ब्लाउज पीस मिल जाता है। इतना ज़्यादा प्यारा ब्लाउज पीस है। इस तरह के ब्लाउज पीस बहुत सुंदर लगते हैं जब आप एल्बो लेंथ तक का इनको स्टिच करवाते हैं। काम की फिनिशिंग आप देख सकते हैं कि आपको बहुत अच्छा काम ब्लाउज पे दे रखा है। और ब्लाउज पे आपको दोनों बॉर्डर मिल जाते हैं, ऊपर और नीचे दोनों बॉर्डर मिल जाते हैं, तो आराम से आपके बैक पे भी लग जाएगा और स्लीव से भी आ जाएगा। इतना बॉर्डर की लेंथ आपको मिल जाती है। तो आइए मैं आपको इसको साड़ी का आंचल दिखा देती हूँ। तो आंचल भी आपको बहुत प्यारा सा मिलता है, कंट्रास्ट कॉम्बिनेशन में आंचल जा रहा है। आप देख सकते हैं काम की फिनिशिंग बहुत अच्छी आपको आंचल वाले पोर्शन में मिल जाती है। पूरी साड़ी जो है ना वो बहुत सुंदर से फैब्रिक के साथ आपको मिलती है। तो मैं आपको दिखा दूं, ये जो साड़ी है ना वो आपको पूरी एंड तक काम के साथ मिलती है, जो कि आप देख पा रहे होंगे। बिल्कुल भी पीछे से खाली रहने वाले पीस आपको नहीं मिलता है।
मतलब भरे हुए काम के साथ आपको अफोर्डेबल रेंज में बहुत ही बढ़िया मटेरियल क्वालिटी मिल जाती है। तो साड़ी का फैब्रिक आपको ऐसा मिलता है जो कि परफेक्टली आपकी बॉडी से फिट हो जाएगा, बिल्कुल भी खड़ा हुआ हो या चुभने वाला कपड़ा आपको नहीं मिलता है। बहुत ही प्यारे से फैब्रिक कलर कॉम्बिनेशन के साथ साड़ी आपको मिल जाती है। अब इसको मैं आपको स्टाइल करके दिखा रही हूँ, तो आप देख सकते हैं पहनने के बाद पीस कैसा लग रहा है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इसका लिंक जो है ना वो आपको कम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और इस साड़ी में और भी बहुत सारे कलर ऑप्शंस थे, तो आप अपने मनपसंद का कलर भी ले सकते हैं। तो आइए फिर नेक्स्ट पीस देख लेते हैं। तो आप देख रहे होंगे ये साड़ी ना थोड़े से बहुत ज़्यादा लाइट कलर की है, मुझे नहीं पता है स्क्रीन पे कैसी लग रही है। कलर नहीं पहनना चाहते हैं, थोड़ा सा लाइट कलर लेना चाहते हैं तो बहुत अच्छा ऑप्शन रहने वाला है। काम की फिनिशिंग आपको क्लियर हो रही है कि नहीं हो रही है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। पूरी साड़ी पे आपको भरा हुआ काम मिलता है, दोनों बॉर्डर मिल जाते हैं, ऊपर और नीचे आपको सेम लेंथ का बॉर्डर मिलता है, जो कि आप देख पा रहे होंगे। ये देख, एक बार मैं पास से दिखा दूँ तो ये आपको बॉर्डर मिल जाता है। तो साड़ी की लेंथ आपको अच्छी मिल जाती है, रेट के अकॉर्डिंग जस्टिफाई पीस आपको मिलने वाला है। अब मैं आपको दिखा दूं कि जो कपड़ा आप अंदर फोल्ड करेंगे ना वो आपको इस टाइप से मिल जाता है। तो लगभग ज़ीरो पॉइंट एट मीटर का कपड़ा जो है ना वो आपको अंदर फोल्ड करने के लिए दे रखा है। बाकी साड़ी आपको पूरा एंड तक काम के साथ मिलती है, जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। तो अब मैं आपको इसका ब्लाउज पीस दिखा देती हूँ। तो ब्लाउज पीस आपको ब्रॉकेट वाले फैब्रिक में आपको ब्लाउज पीस मिल जाता है, जो कि आप देख पा रहे होंगे। इतनी लेंथ है ब्लाउज पीस की कि आराम से आपकी एल्बो लेंथ तक की स्लीव्स बन जाएंगी। बहुत ही प्यारा से कलर कॉम्बिनेशन में साड़ी आपको मिलने वाली है। काम की फिनिशिंग आप एक बार पास से देख लीजिए कि आपको अच्छा काम साड़ी पे दे रखा है। और काम की फिनिशिंग आप पीछे से देख लीजिए कि आपको पीछे से भी कोई भी थ्रेड निकलने वाला नहीं मिलता है।
ये साड़ी स्क्रीन पे बहुत ज़्यादा रिच लग रही थी, लेकिन उतनी ज़्यादा रिच क्वालिटी रिसीव नहीं होती है। मैं आपको साड़ी को स्टाइल करके दिखा रही हूँ और आप प्राइस भी देख रहे होंगे कि फाइव हंड्रेड सेवनटीन रुपीज़ में ये मैंने परचेज़ करी थी। तो रेट के अकॉर्डिंग तो जस्टिफाई क्वालिटी मिलती है, पर इमेज जैसी क्वालिटी आपको नहीं मिलती है।
तो आइए फिर नेक्स्ट पीस देख लेते हैं। तो ये जो साड़ी है ना ये आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे। अब मैं आपको बताऊं कि जिस रेट की ये साड़ियां हैं उसमें आपको प्योर बनारसी सिल्क तो नहीं मिलेगा, पर हाँ जब आप इनको वियर करेंगे तो ये बिल्कुल सिल्क साड़ियों का ही लुक आपको देती हैं। तो मैं आपको उसका ब्लाउज पीस दिखा रही हूँ। तो ब्लाउज पीस आपको बहुत ही प्यारे से काम के साथ मिल जाता है, बॉर्डर भी दे रखा है आपको, बड़ा और छोटा दोनों बॉर्डर ब्लाउज पीस पे मिल जाता है, जो कि आप देख पा रहे होंगे। काम की फिनिशिंग आपको ब्लाउज पीस पे भी अच्छी दे रखी है, स्टिच करवा सकते हैं, ऐसा फैब्रिक ब्लाउज पीस का मिल जाता है। ज़ीरो पॉइंट एट मीटर का फैब्रिक आपको ब्लाउज पीस का मिलता है, आराम से आपकी एल्बो लेंथ बन जाएंगी, इतना फैब्रिक ब्लाउज पीस का मिल जाता है। अब मैं आपको इसका आंचल वाला पोर्शन दिखा देती हूँ। तो आंचल वाला पोर्शन भी आपको बहुत बढ़िया दे रखा है, काम की फिनिशिंग आपको बहुत अच्छी दे रखी है। कंट्रास्ट कॉम्बिनेशन में साड़ी जा रही है, तो बहुत ही प्यारा सा पीस रहने वाला है।
ये सारे ही कलर बिल्कुल फेस्टिवल रेडी भी हैं, आप इनको बाद में भी वियर कर सकते हैं। ऐसे ही कलर का कलेक्शन होने वाला है आज। ऊपर आपको छोटा बॉर्डर मिलता है और नीचे की तरफ आपको चौड़ा बॉर्डर मिल जाता है। सिल्वर कलर का बॉर्डर दे रखा है, काम की फिनिशिंग बहुत अच्छी है। कलर भी साड़ी का आपको बहुत प्यारा मिल जाता है। लेंथ वगैरह आपको साड़ी की बहुत अच्छी मिलती है। रेट के अकॉर्डिंग बिल्कुल जस्टिफाई पीस रहने वाला है, जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। फैब्रिक की क्वालिटी ऐसी है जो परफेक्टली आपकी बॉडी से फिट हो जाएगा। ऐसे फैब्रिक में साड़ी आपको मिल जाती है। अब मैं आपको दिखा दूँ कि साड़ी में जो नीचे वाला बॉर्डर है ना, उसके काम की फिनिशिंग आप पास से देख लीजिए कि आपको अच्छा काम दे रखा है। और साड़ी आपको पूरा एंड तक एक जैसे काम के साथ मिलती है, तो पीछे से बिल्कुल भी खाली रहने वाली साड़ी आपको नहीं मिलती है। एक बार साड़ी के काम की फिनिशिंग पीछे से देख लीजिए तो पीछे से भी साड़ी का काम जो है ना वो आपको अच्छा मिलता है। मतलब साड़ी आपको आगे और पीछे दोनों तरफ से बढ़िया काम के साथ मिल जाती है। रेट के अकॉर्डिंग जस्टिफाई पीस रहने वाला है। काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल रेंज में बनारसी सिल्क साड़ी है, तो आप इसको डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। तो आइए फिर नेक्स्ट पीस देख लेते हैं। ब्लू कलर में साड़ी आपको मिलने वाली है। ये इसका आंचल वाला पोर्शन है जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। काम की फिनिशिंग बहुत अच्छी है। तो पूरा पल्ले वाला पोर्शन और पूरी साड़ी आपको एक जैसे भरे हुए जाल वर्क के साथ मिल जाती है, जो कि आप देख पा रहे होंगे। बहुत ही प्यारा सा पीस रहने वाला है। काम की फिनिशिंग एक बार पीछे से दिखा दूं तो पीछे से भी काम आपको बहुत बढ़िया मिल जाता है। काम साड़ी में आपको आगे और पीछे दोनों तरफ से बहुत बढ़िया दे रखा है। साड़ी का फैब्रिक बहुत अच्छा है, मतलब परफेक्टली आपकी बॉडी से फिट हो जाएगा। ऐसे फैब्रिक में साड़ी आपको मिल जाती है। बिल्कुल भी छोटी पड़ने वाली साड़ी आपको नहीं मिलती है, काफ़ी ज़्यादा लंबी चौड़ी सी साड़ी आपको मिल जाती है। बॉर्डर की फिनिशिंग आप देख लीजिए कि आपको ऊपर और नीचे दोनों तरफ आपको सेम लेंथ का बॉर्डर ही मिल जाता है, जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। अंदर जो फोल्ड करने के लिए आपको इतना कपड़ा दे रखा है, लगभग ज़ीरो पॉइंट नाइन मीटर का कपड़ा अंदर फोल्ड करने के लिए दे रखा है। प्लेन कपड़ा मिल जाता है। इसका ब्लाउज पीस बहुत ही सुंदर सा भरा हुआ ब्लाउज पीस आपको मिलता है, जो कि आप देख पा रहे होंगे। ये पूरा ही ब्लाउज पीस आपको भरे हुए काम के साथ मिल जाता है और आपको इसके साथ बॉर्डर भी दे रखा है, जिसको आप अपनी स्लीव्स पे लगवा सकते हैं। तो इतनी लेंथ का बॉर्डर आपको मिल जाता है जो आपकी स्लीव्स पे और बैक पे दोनों पे आ जाएगा। तो काम की फिनिशिंग आपको इसके ब्लाउज वाले पोर्शन पे भी बहुत बढ़िया मिलती है, काम नहीं मिलता है। ब्लाउज पीस का भी काम आपको आगे और पीछे दोनों तरफ से बढ़िया ही मिल जाता है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। रेट के अकॉर्डिंग जस्टिफाई पीस आने वाला है। बहुत ही अफोर्डेबल रेंज में आपको बढ़िया मटेरियल क्वालिटी मिल जाती है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सभी साड़ियों के मिल जाने वाले हैं, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो आइए फिर नेक्स्ट पीस देख लेते हैं। कुछ ट्रेंडी सा, स्टाइलिश सा और बिल्कुल वो ऐसे फेस्टिवल वाइब वाला कलर देख रहे हैं, काम देख रहे हैं, तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा सुंदर इसका आंचल वाला पोर्शन रहने वाला है। ये पूरा इसके आंचल वाले पोर्शन पे आने वाला काम है। बहुत ही सुंदर से काम के साथ साड़ी आपको मिलती है और बाकी पूरी साड़ी जो है ना वो आपको बहुत प्यारे से जरी वर्क के साथ मिल जाती है। बॉर्डर भी आपको दे रखे हैं ऊपर और नीचे, आपको दोनों तरफ सेम लेंथ का बॉर्डर मिलता है। काम की फिनिशिंग आपको बॉर्डर पे भी बढ़िया दे रखी है, जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। साड़ी का फैब्रिक अच्छा है, परफेक्टली आपकी बॉडी से फिट हो जाएगा। इस तरह के फैब्रिक में आपको मिल जाता है। ये छोटे छोटे से हिरन बने हुए हैं इस पे, पूरा जरी वर्क का काम आपको मिल जाता है साड़ी पे। और साड़ी बिल्कुल भी खड़ी रहने वाली नहीं है। लेंथ भी काफ़ी अच्छी है साड़ी की, बिल्कुल भी छोटी पड़ने वाली साड़ी आपको नहीं मिलती है। और अंदर आप जो कपड़ा फोल्ड करेंगे वो आपको ज़ीरो पॉइंट एट मीटर का मिल जाता है। इसी के साथ आपको रनिंग ब्लाउज पीस मिलता है। ब्लाउज पीस पे भी आपको बॉर्डर दे रखा है, जो कि आप अपनी स्लीव्स और बैक पे अटैच करवा सकते हैं। इतनी लेंथ आराम से बॉर्डर की दे रखी है, तो आराम से आपकी स्लीव्स और बैक पे आ जाएगा। में आगे आपको इतना प्यारा सा काम मिलता है, तो एक बार काम की फिनिशिंग पीछे से देख लीजिए, तो पीछे से भी आपको बढ़िया काम दे रखा है। तो साड़ी आपको बहुत ही प्यारे से काम के साथ मिल जाती है। कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत सुंदर है। अब मैं इसको आपको स्टाइल करके दिखा रही हूँ, तो आप देख सकते हैं पहनने के बाद पीस कैसा लग रहा है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो आइए फिर नेक्स्ट पीस देख लेते हैं। इन सबकी अनबॉक्सिंग मैं आप सबके साथ यूट्यूब शॉर्ट्स में शेयर करती रहती हूँ, आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। इस साड़ी को मैं आप सबके सामने ही अनबॉक्स कर देती हूँ। बाकी मैं आपको दिखा दूँ कि बहुत ही सुंदर से कलर कॉम्बिनेशन में साड़ी जाने वाली है। अब एक दो साड़ी तो रेड कलर की बनती है, क्योंकि फेस्टिवल अप्रोप्रिएट हॉल होने वाला है। और मैं आपको सबसे पहले इसका ब्लाउज पीस दिखाती हूँ। तो ब्लाउज पीस आपको ग्रीन कलर का मिल जाता है, जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। उस पर बॉर्डर दे रखा है और बॉर्डर जो है ना वो आपको दोनों मिल जाते हैं, तो आराम से आप अपनी स्लीव्स पे भी लगवा सकते हैं, बैक पे भी अटैच करवा सकते हैं, कोई भी अच्छा सा डिज़ाइन बनवा सकते हैं। ब्लाउज पीस का फैब्रिक जो है ना वो आपको सेटन सिल्क आजकल चल रहा है ना, उस टाइप में मिल जाता है। बाकी बिल्कुल बनारसी सिल्क टाइप का ही लुक देता है, लेकिन पहनने में बहुत कंफर्टेबल रहता है। मतलब आप इसको आराम से पहन सकते हैं, परफेक्टली बॉडी से फिट हो जाता है, क्योंकि बहुत बार सिल्क साड़ी काफ़ी ज़्यादा फूली फूली रहती हैं, लेकिन ये वाला जो फैब्रिक है वो परफेक्टली आपकी बॉडी से फिट हो जाता है। ऐसे फैब्रिक में साड़ी आपको मिल जाती है। तो ये पूरा इसका आंचल वाला पोर्शन रहने वाला है। साड़ी मैं आपको दिखा दूं कि बहुत ही प्यारे से काम के साथ मिलती है। बॉर्डर की फिनिशिंग आप देख लीजिए, कितनी सुंदर बॉर्डर आपको दे रखा है। और नीचे की तरफ बहुत ही सुंदर सा काम आपको दे रखा है, जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। माई गॉड वाला काम आपको मिलता है, बॉर्डर भी मिल जाता है। काम की फिनिशिंग एक बार पास से देख लीजिए कि आपको बहुत सुंदर काम साड़ी पे दे रखा है। साड़ी की लेंथ अच्छी है, लेंथ में कोई भी कमी नहीं है। फैब्रिक भी कंफर्टेबल है, परफेक्टली आपकी बॉडी से फिट हो जाएगा, ऐसा फैब्रिक आपको मिल जाता है। अब मैं आपको दिखा पा रही हूँ कि ये जो है ना, यहाँ तक इसका वो पूरा पल्ले वाला पोर्शन रहने वाला है, जिसपे आपको ये इस तरह से काम मिलता है, यहाँ तक काम मिल जाता है। बाकी जो प्लेटेड वाला पोर्शन है ना, उसमें आपको इसी टाइप का काम मिलता है। मतलब ये वाला जो काम है वो केवल आपके आंचल या पल्ले वाले पोर्शन तक ही आ पाएगा। प्लेटेड वाले पोर्शन में आपको साड़ी जो है ना वो इसी टाइप के काम के साथ मिल जाती है। फैब्रिक और लेंथ ब्रेथ काफ़ी अच्छी है साड़ी की। और अंदर फोल्ड करने के लिए आपको इतना ही कपड़ा दे रखा है, जीरो पॉइंट एट मीटर का कपड़ा मिल जाता है, प्लेन कपड़ा मिलता है। बाकी आपको एंड तक काम के साथ ही साड़ी मिल जाती है। साड़ी में आपको आगे इतना सुंदर काम दे रखा है, तो एक बार काम की फिनिशिंग पीछे से देख लीजिए, तो पीछे से आपको कुछ भी निकला हुआ काम नहीं मिलता है। साड़ी आपको आगे और पीछे दोनों तरफ से अच्छे काम के साथ मिल जाती है। और मैं आपको उसको स्टाइल करके दिखा रही हूँ, तो आप देख सकते हैं पहनने के बाद पीस कैसा लग रहा है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो आइए फिर नेक्स्ट पीस देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको उसका ब्लाउज पीस दिखा देती हूँ। तो ब्लाउज पीस आपको बहुत ही सुंदर से रानी कलर, पिंक कलर में मिल जाता है, जिसपे आपको बॉर्डर भी दे रखा है, जरी का काम आपको अच्छा दे रखा है। आराम से आपकी एल्बो लेंथ बन जाएंगी, हाफ स्लीव्स बन सकती है, इतना फैब्रिक ब्लाउज पीस का आपको मिल जाता है। काम की फिनिशिंग आप एक बार पास से देख लीजिए कि आपको अच्छा काम दे रखा है। तो अब मैं आपको उसका आंचल दिखा देती हूँ। तो आंचल आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा सुंदर से काम के साथ मिलता है। साड़ी जो है ना वो कंट्रास्ट कॉम्बिनेशन में जा रही है। इस साड़ी में और भी बहुत सारे कलर ऑप्शन थे, तो आप लिंक चेकआउट करेंगे तो आपको सारे ही कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे। आप बॉर्डर की फिनिशिंग देख सकते हैं कितनी ज़्यादा ऑसम क्वालिटी की बॉर्डर की फिनिशिंग है। तो आपको ऊपर और नीचे दोनों तरफ सेम लेंथ का बॉर्डर मिल जाता है, जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। तो साड़ी का फैब्रिक आपको बहुत कंफर्टेबल मिलता है, काम की फिनिशिंग भी आपको अच्छी मिल जाती है। मतलब मेरे अकॉर्डिंग तो बहुत ही प्यारा सा पीस रहने वाला है। आप इसको डेफिनेटली परचेस कर सकते हैं, हाईली रिकमेंडेड पीस है। काम की फिनिशिंग आप एक बार पास से देख लीजिए कि पूरी साड़ी जो है ना वो आपको अच्छे बूटियों के काम के साथ मिल जाती है। तो आगे आपको इतना ज़्यादा सुंदर काम दे रखा है, तो एक बार काम जो है ना वो पीछे से देख लीजिए, तो पीछे से भी आपको अच्छा काम दे रखा है। मतलब निकलने वाला काम आपको नहीं मिलता है। साड़ी जो है वो आपको आगे और पीछे दोनों तरफ से अच्छे काम के साथ मिल जाती है। फैब्रिक भी बहुत अच्छा है और मैंने आपको उसका ब्लाउज पीस दिखाई दिया, तो यानी कि पूरा एंड तक आपको साड़ी काम के साथ मिलती है। पीछे से बिल्कुल भी खाली रहने वाला पीस आपको नहीं मिलता है, जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ कि साड़ी बिल्कुल एंड तक काम के साथ आपको मिल जाती है। अब मैं आपको उसको स्टाइल करके दिखा रही हूँ, तो आप देख सकते हैं पहनने के बाद पीस कैसा लग रहा है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो आइए फिर नेक्स्ट पीस देख लेते हैं। तो मैं आपको सबसे पहले इसका ब्लाउज पीस दिखा देती हूँ। तो ब्लाउज पीस आप देख सकते हैं इतना ज़्यादा सुंदर सा, बहुत ही प्यारा सा ब्लाउज पीस आपको मिल जाता है। काम की फिनिशिंग आपको ब्लाउज पीस पे भी बहुत अच्छी दे रखी है, जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। इस तरह के ब्लाउज जब आप एल्बो लेंथ तक का स्टिच करवाते हैं ना, तो बहुत ही प्यारा सा ग्रेस आता है और आराम से आपकी एल्बो लेंथ बन जाएंगी, हाफ स्लीव्स बन जाएंगी। इतना आपको फैब्रिक ब्लाउज पीस का दे रखा है। तो साड़ी ना आपको कंट्रास्ट कॉम्बिनेशन में मिल जाती है। येलो, मस्टर्ड येलो कलर की साड़ी आपको मिलती है। पिंक कलर का वर्क पूरी साड़ी में आपको मिल जाता है। ये इसका आंचल वाला पोर्शन है जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। फैब्रिक बहुत अच्छा है, परफेक्टली आपकी बॉडी से फिट हो जाएगा। ऐसे फैब्रिक में साड़ी आपको मिलती है और ऊपर आपको बॉर्डर दे रखा है। अब मैं आपको इसका नीचे वाला बॉर्डर दिखा दूँ तो तो आपको सेम लेंथ का बॉर्डर मिल जाता है, मतलब ऊपर और नीचे आपको सेम लेंथ का बॉर्डर मिलता है। काम बहुत ज़्यादा महीन है, पता नहीं कैमरे में सही से आ रहा है कि नहीं आ रहा है, पर रियल में साड़ी ना बिल्कुल अपने रेट के अकॉर्डिंग जस्टिफाई आपको मिल जाती है, जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। काम की फिनिशिंग बहुत अच्छी साड़ी पे दे रखी है, लेंथ वगैरह भी बहुत अच्छी है, रेट के अकॉर्डिंग बिल्कुल जस्टिफाई पीस आपको मिल जाता है। तो एक बार आपको उसको पीछे से दिखा दूँ तो पीछे से आपको साड़ी बहुत ज़्यादा अच्छे काम के साथ मिलती है, मतलब निकलने वाला कोई भी काम आपको नहीं मिलता है। साड़ी आपको आगे और पीछे दोनों तरफ से अच्छे काम के साथ मिल जाती है। कपड़ा अंदर फोल्ड करेंगे ना वो बस इतना ही रह जाता है, जीरो पॉइंट एट मीटर का कपड़ा अंदर रह जाता है, बाकी पूरे काम के साथ आपको साड़ी मिलती है, जो कि आप देख पा रहे होंगे। मतलब पीछे से बहुत खाली रहने वाली साड़ी नहीं है, बहुत प्यारे से कलर कॉम्बिनेशन और काम के साथ साड़ी आपको मिल जाती है। अब इसको मैं आपको स्टाइल करके दिखा रही हूँ, तो आप देख सकते हैं पहनने के बाद पीस कैसा लग रहा है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो आइए फिर नेक्स्ट पीस देख लेते हैं। तो आपको मैं दिखा दूं, स्क्रीन पे आप इमेज देख रहे होंगे जिसको देख के मैंने वाला पीस ऑर्डर किया था। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा सुंदर सा आपको ग्रीन कलर मिल जाता है। ये इसका ब्लाउज पीस है जिसपे आपको बॉर्डर दे रखा है, तो आपको ऊपर और नीचे दोनों तरफ सेम लेंथ का बॉर्डर मिल जाता है। आराम से आपकी स्लीव्स पे आ जाएगा, इतनी बॉर्डर की लेंथ आपको मिल जाती है। फैब्रिक जो है ना ब्लाउज पीस का आपको सैटन सिल्क मिल जाता है। अब मैं आपको इसका आंचल वाला पोर्शन दिखा देती हूँ, तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा प्यारा सा जरी का काम आपको आंचल वाले पोर्शन पे मिल जाता है। बिल्कुल फेस्टिवल रेडी पीस होने वाला है। आपको देख सकते हैं कि कलर कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है, कंट्रास्ट कॉम्बिनेशन में पीस जा रहा है तो वैसे ही खिलने वाला है। अब मैं आपको इसके नीचे वाले काम की फिनिशिंग दिखा दूं तो आप देख लो कितना ज़्यादा प्यारा सा काम आपको दे रखा है, बॉर्डर भी दे रखा है, ऊपर और नीचे आपको सेम लेंथ का बॉर्डर मिल जाता है। काम की फिनिशिंग आपको साड़ी पे बहुत प्यारी मिलती है, हाईली रिकमेंडेड पीस होने वाला है। तो ये पूरा आपको आंचल वाला पोर्शन मिल जाता है जो कि आपको भरे हुए काम के साथ मिलता है, जो मैं आपको दिखा पा रही हूँ। काम की फिनिशिंग आपको बहुत अच्छी मिल जाती है। अब मैं आपको दिखा दूं कि प्लेटेड वाला जो पोर्शन है ना वो उसमें आपको बॉर्डर ही दे रखा है, बाकी पूरी प्लेन साड़ी मिल जाती है, पर बॉर्डर जो है ना वो आपको सेम लेंथ का ऊपर और नीचे मिल जाता है। फैब्रिक आपको सैटन सिल्क साड़ी का भी मिलता है। इस तरह का फैब्रिक आजकल बहुत ज़्यादा इन है, लेकिन जब आप इसको वियर करेंगे ना तो कोई भी नहीं कह सकता कि आपने बनारसी सिल्क साड़ी नहीं पहनी है। बिल्कुल बनारसी सिल्क साड़ी वाला लुक आपको मिल जाता है साड़ी पहनने के बाद। और आपको मैं दिखा दूं कि आगे आपको इतना ज़्यादा प्यारा काम दे रखा है, तो एक बार काम की फिनिशिंग पीछे से देख लीजिए, तो पीछे से भी आपको बढ़िया काम मिल जाता है। काम आपको कुछ भी निकलने वाला नहीं मिलता है। आगे और पीछे दोनों तरफ से आपको साड़ी बढ़िया काम के साथ मिल जाती है। फैब्रिक की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। अब मैं इसको आपको स्टाइल करके दिखा रही हूँ, तो आप देख सकते हैं पहनने के बाद पीस कैसा लग रहा है, मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो आइए नेक्स्ट पीस देख लेते हैं। बहुत ही अलग सा पीस होने वाला है, अलग कलर काम के साथ साड़ी आपको मिलती है। देख सकते हैं गोल्डन का बॉर्डर, गोल्डन बॉर्डर आपको मिल जाता है साड़ी पे। ये पूरा है इसका आंचल वाला पोर्शन रहने वाला है।
काम की फिनिशिंग आपको साड़ी पे बहुत प्यारी मिलती है। थोड़ा सा अलग सा कलर काम लेना चाहते हैं तो डेफिनेटली पीस आपके लिए होने वाला है। ये बॉर्डर जो है ना ऊपर और नीचे आपको सेम लेंथ का मिल जाता है, जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। काम आपको बहुत ही प्यारा सा मिल जाता है, बहुत प्यारा सा पीस है और लेंथ भी आपको अच्छी दे रखी है। साड़ी का फैब्रिक आपको ऐसा मिलता है जो परफेक्टली आपकी बॉडी से फिट हो जाएगा, बिल्कुल भी अनकंफर्टेबल रहने वाला फैब्रिक आपको नहीं मिलता है। हाईली रिकमेंडेड पीस होने वाला है। काम आपको साड़ी पर आगे इतना प्यारा दे रखा है, तो एक बार काम पीछे से देख लीजिए तो काम पीछे से आपको कुछ भी निकला हुआ नहीं मिलता है। तो साड़ी आपको आगे और पीछे दोनों तरफ से अच्छे काम के साथ मिल जाती है। साड़ी की लेंथ वगैरह आपको बहुत अच्छी दे रखी है, लेंथ वगैरह में मुझे कोई भी कमी नहीं लगी है। अब मैं आपको दिखा दूं कि बिल्कुल एंड तक आपको काम दे रखा है और आपको इसी का ब्लाउज पीस मिल जाता है। ये इसका ब्लाउज पीस दे रखा है, तो प्लेन ब्लाउज पीस मिल जाता है जिस पर आपको बॉर्डर भी दे रखा है। तो ऊपर और नीचे आपको सेम लेंथ का बॉर्डर मिल जाता है। आराम से आपकी स्लीव्स पे, बैक पे आ जाएगा, इतना लेंथ बॉर्डर की आपको मिल जाती है। साड़ी को मैं आपको स्टाइल करके दिखा रही हूँ, तो आप देख सकते हैं पहनने के बाद पीस कैसा लग रहा है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो ये वाली साड़ी ना बहुत ही सुंदर सी है और इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शंस हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग कलर देख सकते हैं। मैंने इसमें मस्टर्ड येलो कलर ऑर्डर किया था क्योंकि मुझे ना इस हॉल में सारे ही कलर्स रखने थे, ताकि जो मेरे रेगुलर व्यूअर हैं उनकी पसंद के कलर्स भी हो जाएं और जो मेरे व्यूअर्स मुझसे कहते हैं कि कुछ अलग कलर लेके आऊँ तो उनकी पसंद के कलर भी हो जाएं। तो आप देख सकते हैं साड़ी जो है ना वो बहुत प्यारी है, बहुत प्यारा सा कलर आपको मिल जाता है। ये काम की फिनिशिंग आपको बहुत सुंदर दे रखी है। फैब्रिक की क्वालिटी मुझे इसकी बहुत अच्छी लगी है, परफेक्टली आपकी बॉडी से फिट हो जाएगा। ऐसे फैब्रिक में आपको साड़ी मिलती है और बिल्कुल लाइट वेट सी है, तो आप फेस्टिवल्स में भी वियर कर सकते हैं। उसके बाद भी किसी छोटे मोटे फंक्शन में, हल्दी फंक्शन में आप इसको आराम से वियर कर सकते हैं। फैब्रिक बहुत रिच क्वालिटी का है, मतलब रेट तो कम है साड़ी के हिसाब से, लेकिन फैब्रिक आपको अच्छी क्वालिटी का मिल जाता है। आप देख सकते हैं काम वगैरह आपको साड़ी पे बहुत अच्छा दे रखा है। बीच बीच में ये छोटे छोटे स्टोन्स भी साड़ी पे आपको मिल जाते हैं। ये वो डायमंड्स वाले छोटे वाले स्टोन्स हैं जो कि केवल ग्लू की हेल्प से चिपकाए हुए हैं। यहाँ से इसका टक-इन वाला पोर्शन स्टार्ट होता है जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। तो नीचे प्लेटेड वाले पूरे पोर्शन में आपको यही काम दे रखा है जो कि आप देख पा रहे होंगे। काम की फिनिशिंग आपको अच्छी दे रखी है और प्लेट वाले पोर्शन में नीचे की तरफ ही आपको डायमंड स्टोन के काम मिलता है, ऊपर की तरफ आपको डायमंड स्टोन का काम नहीं मिलता है प्लेट वाले पोर्शन में। बाकी पल्ले वाले पूरे पोर्शन में आपको काम मिला था। साड़ी काफ़ी लंबी चौड़ी है, बिल्कुल भी छोटी पड़ने वाली साड़ी आपको नहीं मिलती है और परफेक्टली आपकी बॉडी से फिट हो जाएगा ऐसा फैब्रिक है। फैब्रिक की क्वालिटी मुझे इसकी बहुत ज़्यादा पसंद आई है। अब मैं आपको दिखा दूं कि साड़ी में आपको रनिंग ब्लाउज पीस मिलता है। तो ब्लाउज पीस पे आपको बहुत ही प्यारा सा गोल्डन कलर का काम दे रखा है, मतलब ब्लाउज पीस की स्लीव्स पे भी काम मिल जाता है, फ्रंट वाले पोर्शन में भी काम मिल जाता है। इस काम की फिनिशिंग आप एक बार पास से देख लीजिए कि आपको अच्छा काम दे रखा है।
अब साड़ी को मैं आपको स्टाइल करके दिखा रही हूँ, तो आप देख सकते हैं पहनने के बाद पीस कैसा लग रहा है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो आइए फिर नेक्स्ट पीस देख लेते हैं। तो आप मुझसे कह रहे थे डोला सिल्क साड़ी लेके आऊँ, तो डेफिनेटली पीस आपके लिए होने वाला है। ब्रिक रेड कलर में साड़ी आपको मिल जाती है। इसमें भी और कलर ऑप्शन थे, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा, वहाँ चेकआउट कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं ये पूरा इसका आंचल वाला पोर्शन रहने वाला है, जिसपे आपको बहुत ही प्यारा सा काम मिलता है। पूरे भरे हुए जाल वर्क के साथ साड़ी आपको मिल जाती है। तो ऊपर की तरफ भी आपको बॉर्डर दे रखा है और नीचे की तरफ भी आपको बॉर्डर दे रखा है। सेम लेंथ का बॉर्डर आपको मिलता है। काम की फिनिशिंग बहुत प्यारी है, हाईली रिकमेंडेड पीस होने वाला है। फैब्रिक की क्वालिटी भी आपको बहुत अच्छी मिल जाती है। तो ये पूरा इसका पल्ले वाला पोर्शन होने वाला है, जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ। और यहाँ से इसका टक इन वाला पोर्शन स्टार्ट होता है। तो आप देख सकते हैं, आपको क्लियर हो रहा होगा पल्ले वाला पोर्शन और टक इन वाला पोर्शन। रिलेटेड वाले पूरे पोर्शन में आपको यही काम मिलता है, जो कि आप देख पा रहे होंगे। साड़ी काफ़ी लंबी चौड़ी है, परफेक्टली आपकी बॉडी से फिट हो जाएगा। ऐसे फैब्रिक में साड़ी आपको मिल जाती है और काम की फिनिशिंग आपको साड़ी पे बहुत बढ़िया दे रखी है, जो कि मैं आपको दिखा पा रही हूँ कि पूरी साड़ी आपको भरे हुए काम के साथ मिलती है। तो आगे साड़ी में आपको बहुत प्यारा सा काम मिल जाता है। तो एक बार काम जो है ना वो पीछे से देख लीजिए कि काम आपको पीछे से भी अच्छा दे रखा है। साड़ी आपको आगे और पीछे दोनों तरफ से अच्छे काम के साथ मिल जाती है। अब मैं आपको दिखा दूं कि जो कपड़ा आप अंदर फोल्ड करेंगे ना, वो आपका ऐसा प्लेन रह जाता है, जिसपे आपको जरी का काम दे रखा है। और आपको ब्लाउज पीस बहुत ज़्यादा सुंदर मिलता है, मतलब पूरा भरा हुआ कढ़ा हुआ ब्लाउज पीस आपको मिल जाता है। वो ब्रॉकेट वाले ब्लाउज जो होते हैं ना, उस टाइप का ब्लाउज आपको मिल जाता है। ये देख सकते हैं आप कितना ज़्यादा प्यारा काम दे रखा है। ब्लाउज पीस पे भी आपको पाइपिंग दे रखी है, गोल्डन कलर की पाइपिंग पूरी साड़ी पे आपको मिल जाती है। अब मैं आपको दिखा दूं कि ब्लाउज पीस पे लगाने के लिए आपको बॉर्डर भी दे रखा है, तो आराम से आपकी स्लीव्स और बैक पे आ जाएगा। इतना बॉर्डर आपको ब्लाउज पीस पे मिल जाता है। ब्लाउज पीस का फैब्रिक आपको अच्छा मिलता है, स्टिच करवा सकते हैं, ऐसा ब्लाउज पीस का फैब्रिक आपको मिल जाता है। अब मैं इसको आपको स्टाइल करके दिखा रही हूँ, तो आप देख सकते हैं पहनने के बाद पीस कैसा लग रहा है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई और कमेंट या क्वेरी है तो आप मुझे डेफिनेटली कमेंट कर सकते हैं। इन सबके ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाने वाले हैं, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। तो आपको हॉल वीडियो कैसा लगा है आप मुझे डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इस तरह के और भी हॉल वीडियो देखना चाहते हैं तो भी मुझे कमेंट कर सकते हैं। आज की हॉल वीडियो की आपको सबसे ज़्यादा प्यारी साड़ी कौन सी लगी है, कौन सी साड़ी आप परचेज करना चाहते हैं, तो आपको सारे ही बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं मिलते हैं, आपके बहुत बार कमेंट आते हैं। तो आप जब मेरी वीडियो देख रहे हैं तो वहाँ पे मोर का ऑप्शन आता है, आपको बस उस पर ही क्लिक करना है और उसके बाद आपको सारे ही प्रोडक्ट्स के लिंक मिल जाते हैं। और अगर आप वहाँ से भी नहीं देख पा रहे हैं तो आप कम्युनिटी पोस्ट चेकआउट कर लीजिए, तो आपको वहाँ पे भी प्रोडक्ट के लिंक मिल जाते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है मैंने आपकी क्वेरी को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करी है। उसके अलावा भी अगर आपकी कोई और कमेंट या क्वेरी है तो आप मुझे डेफिनेटली कमेंट कर सकते हैं।
और अगर पहली बार इन वीडियो को देख रहे हैं, नहीं किया हो चैनल को सब्सक्राइब, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, ऑल पे सेट कर लीजिएगा ताकि मेरी अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।